अपोजिशन के अलाद देखके आपको तरस नहीं आता अचा ये क्वेस्टिन सीरियस पूछ रहे हैं क्या करना चाहिए आप मुझे बताईए नहीं आपसे पूछना चाहरा हूँ वो कहते हैं बस कर दे हमारी ठुकाई बहुत हो गई है दो बड़े पिलर आपने उठा के जो रूलिंग अलीट भी है जो कैदत में से थे जेल में डाल दी है हमजा साब की बारी लगने वाली है तो यह हलाद किस तरफ जा रहे हैं साथ रफीक साब अंदर पड़े है मतलब पर रफरेंस बने हुए हैं वो अभी तक किसी ने हाथ ने पर डाला बाबरवान साब पर रफरेंस बना हुआ है और इनको पकड़ने के बाद नवे दिन बाद रफरेंस हाया है हाशियान एक बाल का तो इस पर मैं थोड़ी आपकी रहनमा ही चाह रहा हूं क्योंकि आप वि पर्टी ने रेजाइन भी किया है तो पार्टी का मौकफ किया वो भी मैं बैंकर देते हैं हमारा मौकफ यह है कि जिस किसी ने इस मुल्क के अंदर आफिस होल्डर था पब्लिक आफिस होल्डर और उसने करप्शन किया उसका इतसाब होना चाहिए यह तो एक बात टैया अब यह आप देखें कि पिछले 30-30 साल से दोरे होमत में कौन कौन रहा है जो आफिस होल्डर नहीं है आप कहरें उससे भी पकड़ने जरूर पकड़ना चाहिए मुक्तलिफ अदारे हैं जो भी हैं पाकिस्तान के वो जाके पकड़ें उनको या तो आप यह बताएं कि यह यह बंदे पकड़े जा रहे हैं इसका रेफरिंस इमरान ुक्राइन भांग उक्षस भांग अनुन इस पर बनाया है तो बनाने वालों ने कुछ सुसमघ कर बनाया होगा आज वो खुध भुगधरे तो आज जमुरियत यादा आरी है हमने तो नहीं बनाया है । अभी शा अमरी तरफ से तो जाएंगे, जो होगा, जो डिपार्टमेंट में, मेरे डिपार्टमेंट में, शायद कोई रेफरेंस हो, शायद मैं उस पर वरकिंग कर रहा हूँ, शायद मैं बेजना हो, वो बेजेंगे, जो करॉप्शन डिपार्टमेंट के अंदर थाबत होगी, मतलका क किसी एदारे ने कर लिए फिर आगे फावर्ड करेंगे मैं इन में से किसी को नहीं चोड़ूँगा तो वहां फिर इदारे और हकुमत मिक्स हो जाती है फुट्प्रिंट्स इकटे हो जाते है मैं ये बारीक लकी रहे एक वो मैं पूछना चारूँ आपस मैं अर्श करता हूं अधिया खावर्ड प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान है सारे अधारे उनके नीचे है इस्पेशली जहां से जिनके ओपर मिनिस्टर जाके बैठते हैं वो अधारे उनके नीचे है अब फर्स करें मेरा एक अधारा और मुझे अधारे के अंदर किसी करॉप्शन का पता चला और मैं कोई प्रेस कॉन्फरंस कर रहा हूं और मैं कहता हूं कि मेरे अधारे के अंदर ये ये होता रहा है तो क्या मुझे हक नहीं है कहने का क्या मैं वो बात ना करूँ जो मेरे इल्म में है मेरे इल्म है यह कि मेरे अदारे में क्या होता है मैं आप इस वज़ा से नहीं करना चारा कल को आपने कहना मिनिस्टर साथ कर गए थे तो उन अगे रेफरंस पेज दिता है आपने यह बात कर देनी इसे वज़े जो मैं अब करनी रहा अब क्वेस्टिन यह है कि इन अधारों के अंदर जो खलवार होता रहा है पॉबलिक आफिस के जो इस्तमाल किया जाता रहा है मुझे एक बात बताएं ये काम पर लिखा हुआ है कि शुगर मिलें री लूकेटों नहीं है इनकी रॉयल फैमिली की और इंडस्टी डिपार्टमेंट उनको डिफेंड कर रहा है और जो वकीलों को फीज दी जा रही है एक करोड और 54 लाख रपे वो भी इंडस्टी डिपार्टमेंट दे रहा है अब मुझे बताएं कहां लिखा हूँ अगर यह मैं बात कर दी और इसे मैं आगे लिखके किसी अधारे को बेजता हूँ आप कहेंगे आपको कैसे पहले पता था मुझे इस वज़े से पता है कि मैं डिपार्टमेंट के अंदर रहता हूँ मैंने डपार्टमेंट के अंदर से पता किया कि वो क्या रहा था इसके लावा और भी बड़ी चीज़ है आपकी मिनिस्पी और वजिर दाखला है अमरान खान साब की उनके पास ज़्यादा इंफरमेशन उनके ज़्यादा इंफरमेशन उनके पास होनी चाहिए अब वहाँ पर लोगों की जमीने अंदर आगी है मेरे पास यहाँ पर काखस पड़े में में दे दे तो चलाओ ना अपने टीवी पर जाके चलाओ गरीब आदमी उदर कोस रहे हैं उनकी जमीन अंदर है उनका जो वो लगता हम नहीं चलाएंगे कोकर पहले सके बाद जाती हुमरा की तरफ कब जा रहे है मुझे उस गरीब आदमी से है जिसकी जमापुझी वो ठारा एकड़ है और ठारा एकड़ में भी एक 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 एकड़ आती है जितने वो फैमिली के लोग है कितनी ट्रोटल जमीन पर कपस है कईयों पर होगा मुझे नहीं पता मेरे पास जो कागज आए हैं वो पिछले आठ साल से बचारा रूल रहा है मेरा हम उदर हमसाय है मेरे साथ मेरे लके का वोटर है बात यह जो इन्फोर्मेशन हमारे पास आती है वोई इन्फोर्मेशन आपको देंगा मेरे के तवसल से चीज़े नहीं पता है मेरे लड़ रही है और एक सर्वाइवल की जांगा हकूमत को लड़ना पड़ेगी ऑपोजिशन का तो मुस्तक्बिल पूरा स्टेक पे है वोट बैंक स्टेक पे है अगर कोई क्लियर नेरेटिव सामने ना आया तो वोट बैंक उनका डैमिज होगा लेकिन अगर हकूमत डिलिवर ना कर सकी तो अपोजिशन तक्वियत पकरती जाएगी और यही लोग जो जेलों में बैठे हैं ये मजबूत तरीन होते जाएगी मजीद वोट बैंक बिनका इन कॉन्टेक रहेगा इस पर हकूमत डिलिवर के हохाले से आप क्या कहेंगे और क्या ऐसा मेकनिजम है कि आप समझते हैं कि हकूमत डिलिवर करते हैं जिखें गुज़ारे सुरा इमरान झांसाब के पास बड़ा असान रस्ता था इमरान सब सब आये खान साब एज़ प्राइम मिनिस्टर उन्हें क्या चाहिए था बाहर जाते सस्ते मेंगे जितने भी करजे लेते लाके यहां पर जो यशियां थी वो लोगों को करवाते लोगों से मराद है बिरॉक्रेसी को करवाते मिनिस्टर साहबान को करवाते सेक्टि साहबान को करवाते 56 कॉंपनियां बनी थी 156 कर देते अंडर पास इसका जाल बचा देते करजे और लेते 1.2 ट्रिलियन 1200 अरब रपे का आपका सुबा मकरूज है आपका सुबा आप हमसे रिलीफ लेने की बात करें आपने कभी उनसे पूछा है कि बारा सो अरब रपे किदर लगाया कभी पूछा है पूछे उनसे वो करजा कौन उतारेगा आप लोग उतारेंगे आपके बच्चे उतारेंगे उनके आगे बच्चे उतारेंगे और उनके आगे बच्चे उतारेंगे 10 नसले गिर्वी रगए है हमारे पास भी असन रस्ता है वो असन रस्ता ये है कि कर्जे मigator ले, पाकिस्तान की सारी यह बापड़ा उस मिज़िन रिखवा दें पी टी अषिट को भी रिखवा दें रेल्वेश को भी रिखवा दें हर चीज को गिरुविन एरत वी रिखवा दें को आके सारा कुछ करो अपने बचों कर ये बाहिर महलात बनाओ अलला खैर सला और खुद भी काओ लोगों को भी जो भी रुपया खुद काओ दो पैसे इनको डाल दो खतम होगी बात और जो जब वो जाएंगे हम तो पता चलेगा कि हर बचा पांच लाक रपे का मकरूज हो आप ये चाते हैं मिया सब ये तो आप सुने की दास्तान बढ़ाई आप तो जेलो में चले गए वो तो चल रही चीज़े हैं फैक्ट होंगे ठीक है होंगे नहीं हैं अच्छा चलें लेट दें प्रूव मैं करूज है मैं इसमें क्या प्रूफ करूँ आपको मुझे हैं जो हम कर सकते हैं मैठल Haul Azizy आप करफ़े में ले रहे हैं खारी मकारा जारे के मताबिक परक्शन क्रूव ना परौप γाए मैं अब अब अज़ड़ा आएगा जून में हम देंगे मुझे उमीद है हम 25 पर्षन पब्लीक को रिलीफ जरूर देंगे अगला बजड़ा आएगा 50 पर्षन रिलीफ देंगे अगला बजड़ा आएगा इंशाला 100 पर्षन रिलीफ देंगे ये स्टेप बाइ स्टेप चीजे होनी है हमने जो policy हमें मिली है federal level से और हमारे ची मिनिस्टर उस्मान बówजडार साथ ने दी है जो हमें guideline दी है उसके मताबग हम काम काम करें हम कोशिष ये करें कि सबसे पहले अपने पेट को छोटा करें अपने अखराज़ात को काम करें फिर हम public के पास जाएं इतनी मजबूत opposition के होते हुए चंद सीटों का फरक है तो आप समझते हैं कि इतने budget आप दे पाएंगे सारे? क्या होगा? दो ही रस्ते हैं, दे सकेंगे नहीं दे सकेंगे, डिरेक्शन हमने दे दी, अगर फर्द करें को कुबन नहीं होगी फिर क्या होगा? हमें इससे कोई खरज नहीं हैं कि होगी नहीं होगी, हमने ये देखना है कि सही क्या है? मेरे बचे ने इस मुलक के अंदर रहना है, मेरे बाओ उजदाज की कबरे इदर है, उन्हों रहना है, मेरे महलाद बाहर कोई नहीं है, है आदे दुसी ले लो, मैं तो नफरीद ही थे, अब गुजारिश ये है, कि जो चीज हम करने जा रहे हैं, वो आने वली नसल के लिए करने जा रहे हैं, जाती एजन्डा कोई नहीं है, जाती एजन्डा होता तो शायद हम भी इमरान खान साब के पास जाते हैं, और जागे थे, खान साब केड़े चक्रेंज सानुपाद इता है, पैसे लिए आओबारो करज़े, इस मुलक गिर भी रिखो, ते चलाने हैं, सार कुछ होता है, हम खान के नजरिये के उपर चल रहे हैं, और नजरिया यह है कि इस मुलक को ठीक करना है, इस मुलक के आम आदमी के लिए, कॉमन मैन के लिए हमने सोच रहा है, उसके बच्चे का सोच रहा है, उसकी तलीम का सोच रहा है, उसके रोजगार का सोच रहा है, उस ठीक होने की जरूरत है, ठीक हो जाएगा, कब हो जाएगा, आने वाले दो, चार, छे माँ के अंदर आपको मुझीद बेतर उत्तावा नजर आएगा, आप कहेंगे, नहीं यार इनकी डिरेक्शन ठीक है, ये बेतर अंदाज में चल रहे हैं, ये हमारे बच्चों के लिए चाहिए हमारा मकसद पाकिस्तान है, हमारा मकसद अपना खांदान कुछ आलवला कोई नहीं है, बहुत शुक्रिया है। हमारी कोशिश है कि आने वाले जो हमारा सेशन है उसमें हम प्रोड़क्शन ओर्डर जारी भी करवाएं और सुलिमान रफीक साथ जो है वो इसेम्बली भी तिश्रीफ लेके आएंगी अकले जनवरी का जो पहला वीक होगा उसमें इन्शारला तो ओमनी ग्रॉप के हवाले से जी आईटी की फाइंडिंग्स बड़ी खौफ़नाक हैं और अक्रॉस दी बोर्ड मीडिया में अवाम में बड़ा उस पे हैरत का इजहार भी किया जा रहा है और लोग पूछ रहे हैं और पीबल्स पार्टी के पास काउंटर नेरेटिव भी नहीं है कोई कि वो उसको अड्रेस करें एक एक नुक्ते को जो जो जी आईटी ने दिया और जो फाइंडिंग्स है जी आईटी की उस पर एक एक बात पर वजाहत कर दें किसी तरह की कुई चीज मौजूद नहीं है पंजाब में पहले आप डेंट शुदा पड़े हैं इसका नुक्सान ये होगा एट दी एंड आपको सिंद में भी फिर आईट दी एंड पिर पार्टी को सारा कुछ भुगत ना पड़ेगा तो अब आप हलाद क्या देख रहे हैं देखें जी ये कोई पाकिस्तान पीविल्स पार्टी के साथ पहली दफ़ा नहीं हो रहा जहां तक तालूग है हमारे narrative का और जहां तक तालूग है हमें एक एक point के clear करने का ये की इसमें कोई दो राय नहीं है कि हमारा इतसाब करने वाले जो है वो खुद इतसाब के काबिल है और उनके घर में ऐसे लोग बैठे हुए हैं जो जिनका इतसाब होना जरूरी है और इमरान खान साब जो फर्माते थे के हमारा हम घर से इत्साब शूरू करेंगे। कोई ऐसी बात नहीं है पाकिस्तान, वजीरे दाखला तो दाड़े की चक्र में नहीं है ना, असल काम तो बारीकी से वजीर दाखला देख रहे हैं, वो तो खुद बिचारा जह रहा है, वो नहीं ज़गे तुद अपने केसे हैं, उसने हमें क्या करने हैं और क्या नहीं करना अब जो कुछ शौकत खानम के अंदर हुआ है उसकी भेन वहां से पैसे लेके गई उसने दुबई में जुवे खेले उसने दुबई के अंदर प्रॉपरटीज खरीदी उसने सुप्रीम कोर्ट के आगे आगे सिरिंडर किया और जुर्माना भरा उसको क्लीन चिट मिली उसको तो किसी ने ना मनी ट्रेल पूची है ना उससे सोर्स पूचे है ना उससे किसी ने कोई चीज़ पूची है अगो याद है अमरान खान साब पार्टी बने थे पिनामा पेपर्स में सब्रीम कोर्ट चले गए थे और सब्रीम कोर्ट ने फिर पिनामा पेपर्स फिक्स किया औ तो आप चले जाएं कोट में? क्यों नहीं जाते हैं? नहीं हम कोट में क्यों जाएं? क्यों ना जाएं? अब तो इतनी अजाद अदली है आपके सामने हर छोटी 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 चीज़ उनके होते हैं, मुझूदा वजिर दाखला के होते, FIA Directly Reported, वजिर दाखला, उनके होते जरदारी साब आप अंदर चले जाएंगे, तो आप कोट भी नहीं जाएंगे किसी के खिलाब? हम कोट में जाएंगे, हम कोट को फेस भी करेंगे, हम कोट में जाने से तो नहीं कहरें हैं, हम तो यह अभी एक पेशी भुगत के आए हैं, लॉर रिजिस्ट्री में जो सुप पिपरस्वार्टी के साथ आप तक अपने नज़ियार की हुजा से आप नहीं समयते के जो क्रॉप्शन चार्जिस अब देखें ना आप हिल मैटल और जीजिया देखें वो 16 मिलियंदाओ की एक आती है छे मिलियंदालोर की एक आती है बाइस मिलियंदालर वह गया अब इंकम और गोश्वारे चेक किये जब उन्होंने तो कोड के ओर्डर के मताबिक वो उनके वन मिलियन बन रही है तो वो बहुत बड़ा फरक था 1996 और 2001 के दिरमेन जब यह ने खरीदा गया तो अब उसको जस्टिफाई करना मुम्किन नहीं रहेगा उसको जस्टिफाई ना करते हुए फिर बच्चे भी बाहर रहे बच्चों ने आके मुकदमा भी न लड़ा और नवाज श्रीफ साब ने गवाब भी न पेश किये किसी भी तरह के और वीक तरीके से मुकदमा लड़ा ताके वो और कोई कॉंटर नेरिटिफ भी सामने ना आया अब मुझे ये बताईए कि इन सारी बातों से जो करॉप्शन के चार्जिस हैं जैसे आप पे उन्होंने का है कि थर कोल में आपने पावर प्रजेक्ट लगाना था वो 15 अरब का था आप 44 अरप्यों से ले गए तो इस तरह की चीज़ें बड़ी हसास है और बड़ी खौफनाक है देखें जी ये तो हम अदालत में थाबित करेंगे ना जी अब निवाज शरीफ का मैं तो जवाब दे नहीं हूँ मैं तो अपनी पार्टी का हूँ और हमारे साथ जो हुआ आपके सामने है जो फैसल मलक के यूम करते रहे जो फैसलों में टेलेफोन और वाटसैप कॉल्स होती नहीं और सारा कुछ होता रहा वो सारी कौम के सामने है मैं अर्ज कर रहू कि हम ना जेलों से भाग रहें है ना जाआइटी से भाग रहें हम तो जा रहे है पेश हो रहे हैं पना दे रहे है और सारा कुछ करेंगे इन्श weight किया इन्हीं अदालतों न हमें बेगुणा भी किया आपके सामने है और इंशाला ताला आगे भी हम बेगुना साबित होंगे कि नवाशीर साब को रसीव करने जाना है इन सब को पता था कि इन्होंने एरपोर्ट नहीं जाना लेकिन वोटर को नहीं पता था उसने घुसे का फिर इजार किया और वो एलेक्शन वाले दिन जुलाई 25 जुलाई को वोट जाले नहीं निकला अब मुझे कंसर्ण यह है कि पार्टी आपकी बहुत बड़ी पार्टी है नजरियादी पार्टी है उस पार्टी का जब आप एलेक्शन भी लड़ेंगे एलेक्शन में भी जाएंगे इससे पहले अदालतों को भी फेस करेंगे जेलें भी फेस करेंगे narrative नहीं समझा रहा आपका वो डंट डालेगा आपको मैं अर्ज कर रहा हूँ कि हमारा narrative तो बड़ा वाज़ है कि हम इस मुल्क की हर J.I.T. में पेश होंगे हम इस मुल्क के हर कोट में पेश होंगे ये तो मजबूरी है आपकी हमारी मजबूरी नहीं है हमने बुटो साब को शहीद किया इन अदालतों ने जुडिशल मर्डर है वो सारी कौम मानती है हमने फिर भी अदालतों को बुरा तो नहीं का पीपल्स पाल्टी जो जरदारी साब से रिलेटेड है आज के दोर में हमें हजार तहफ़ आत्यांति है एक एक प्वाइंट नुक्ते पर बात करके क्यों नहीं जुप जाब दे हैं वो कहते हैं बन्क replyक्शन थैंवं बत्ती अकाउंट्स हैं, सारी चीज़ें आपके सामने, यह सद्गे भी अपने पहले से नहीं देते हैं, जाली अकाउंटों से, खाने भी बिलावाला, उसके चीज़ें भी सारी, वो सारी आप ने देखा लिस्ट, आप प्रोटेक्टर पर उदर प्रोटेक्टर पर जब चल आएंगा और एक चीज़ मैं ग्रिंटी के साथ आपको कहता हूं, कि हमारा नेरिटिव जो है, या हमारा मुकदमा कमजोर नहीं होगा, हमारा ये नहीं होगा कि एरपोर्ट का अगर कॉल दी है, तो हम एरपोर्ट पहुंचेंगे, नहीं पहुंचेंगे, तो फिर हम पुलीस कस्टेडि में होंगे तो नहीं पहुंचेंगे, पुलीटिकल वर्कर के सकता कि हमें कोई बेरियर पर नौजशी आपको कहा था, उस फैसले के खिलाब नैब जो है, वो सब्रीम कोर्ट चले गई है, अगर नैब को सब्रीम कोर्ट, वो मुकदमे में गो हेड मिलता है, यानि पुलिटिकल वर्कर के दौर पर आप इन सारी गिर्फ़ारियों को किस मेज़र से देखते हैं? मैं तो इनको यही देखता हूँ कि यह जो सब कुछ हो रहा है, यह कोई मुलक और कौम के लिए ठीक नहीं हो रहा है। हर सलूशन का हल जो है वो पॉलिटीशन ही है, कोई भी डिक्टेटर, कोई भी किसी किसम का मार्शलाओ, चाहे वो जुडिशन मार्शलाओ, चाहे वो किसी डिक्टेटर का मार्शलाओ, फौजी मार्शलाओ, वो नहीं चल सकता। तो मनी ट्रेल देनी नहीं चाहिए थो ने देनी चाहिए जी यूँ नहीं आपके घर को यह आ जाया आपसे पूचे कि यह कहां से बना तो आप बता नहीं सकते हैं आप बता सकते हैं मैं कोई उनका स्पोक्समेन तो नहीं हूँ वो तो नूनली की बता सकती है मैं तो पीपल्स पार्टी का कह रहा हूँ कि जो चीज देनी होगी हम जरूर देंगे अच्छा इन सारी गरिफतारियों के बाद आप मैं यह आप से पुछना चारा हूँ कि नवाज शरीफ साथ गरिफतार हो गए लहोर में पता नहीं टूटा तो जो कि जुछना ये चारा हूँ कि जर्दारी साथ अगर अंदर जाते हैं जेल चले जाते हैं तो फिर भी यह जात होगे ने ने सिए इन्षाला प्रोटेस्ट भच कि नवागा इतारों को तो आप इतराम करते हैं, तो पोर्टरेस किसके खिलाफ। हकूमत के खिलाफ। हकूमत तो पकड़ी नहीं रही। वा में पकड़ी हिकूमत रही है। JAD हकूमा ने मनाई है। सप्रीम कोड़ के उर्डर पे बनी है ना। वो कि है जियाव फाईय जो है फाईय वो हमारे खिलाफ नहीं तो अंडर दी डिरेक्शन अब स्प्रीम कोडनों ने काम किया ना इतने साल हो गए आपको पीपल्स पार्टी के साथ आपको उसकी रवायत का भी पता है क्या होगा मैक्सिमम मसलन अगर मैं आपसे पूछू हूँ आप प्रडिक्शन आप दें कि क्या हो सकता है मैक्सिमम मुझे तो नहीं लग रहा कि हम गिरफ्तार भी होंगे आप हमारे से जिरफ्तारी के बात करना रहा कि पूछandan हो अम इनुस्नेंट हैं बे गुना हैं और बे गुनां क्यों कोई गिरफ्तार करेंगा पर नहीं पर कोई राय ने दूँगा मैं आपकी देखें आपकी राय का बड़ा इतराम करता हूं अल्ला करें आपके इसी तरह हो लेकिन अगर ऐसा ना हुआ तो खाक में बादान नहीं मैं अगर इस पर नहीं मानता जी मुझे पूरा यकीन है कि हम बेगुना हैं और इंशालला हम बेगुना थाबित होंगे थार कोल में कोई ऐसा मसला नहीं है वो तो चीफ साब खुद गए और उन्होंने पानी भी बड़ा पसंद की है और उन्होंने थार कोल का प्रोजेक्ट भी बड़ा एप्रिशेट की है तो ऐसी कोई बाद नहीं है बहुत शुक्रिया जी हसनल मुर्दा साब से गुफ्त को हम कर रहे थे और आपको बता रहे थे कि सुरते हाल जो है वो किस तरफ जा सकती है आप हमारे साथ रहें झाल झाल झाल